उसका कोई बदल ने, उसका कोई बदल ने, वो आगी सोचे कि मैं अपने गुजरवी वक्त में से ले लू तो कहा कि कयामत तक नहीं ले सकता है, खतम हो गई बार, जो गुजर गया गुजर गया, इसलिए वक्त का कोई बदल नहीं है, लाखो करोडो रूपिय लगा कर भी, औ और दुनिया बर का सोना चांदी अगर इंसान देवी देवे तब भी अपने गुज्रेवू अवकात में से इंसान एक गड़ी को नहीं ले सकता। आज सुबह का वक्त हमारा हाथ से गुजर गया, जोहर का वक्त हमारा गुजर गया, अब उसको वापस लेना है। कितना भी खर्च लगा लोग, जितना भी हो जावे कर ले, लेकिन जोहर का वक्त मुझे वापस लेना है, कहां कि नहीं मिलेगा। माल का नुक्षान उसका बदल है, आज ने कल इंसान मुकदर का कमा लेगा, लेकिन वक्त का कोई बदल नहीं। इसलिए भाई जोस्तों बदल गों, अपने वक्त को किम्ती बनाना, अपने जिंदग्यों को संभालना, ये अकलमंदी है। दुनिया का एक मरतबा जो मौका मिला है, और उसका इतना किम्ती वक्त मिला है, कि उस किम्ती वक्त में इंसान बहुत कुछ कमा सकता है, दिन के एतिबार से, दुनिया के एतिबार से, हाँ, इसलिए भाई जोस्तों बदल गों, अपने वक्तों को संभालना, अपने वक्तों के मजगूलों में अपने वक्त को जाईवाग बर्बाद करना हुदाना कि अकल मन्दी ने हमारे अका स्वाल लूब लिए इसको अकल्मन किसको कहते हैं बेर अच्छा माल कमावे अच्छे डिगरी हासिल कर ले दुनिया वाल इसको तो अकल्मन कहते हैं हाँ हमारे आका स्वाइब ने फर्माया अकल्मन वो नहीं अकल्मन वो है जो मौत से पहले मौत के बाद की जिन्दगी की तियारी करे मौत से पहले अपने आपको संबाले हाँ अब मौत के बाद की जिन्दगी है उसको संबालना उसके लिए तियारी करना ये अकलमंदी है इसलिए कि भाई दोस्तों बजरुको दुनिया का मसला मसला नहीं है मसला आखिरत का है हाँ अभी जो इनसान मसाईल मसाईल कह रहे हैं कहा कि मसाईल यह नहीं है मसाईल तो इनसानों के साथ मौसर शुरू होते हैं हाँ आखिरत है आखिरत को संबालना आखिरत को बनाना और हम दुनिया में इसी के लिए अल्लह ताला ने हमको दुनिया में बेजा है कि हम अपने आखिरत को सवा रहे हैं अपने आखिरत को बनावे अद दुनिया मजरात अलाखिरत दुनिया आखिरत की खेती है जो इंसान दुनि आख को अच्छा च्छा अच्छा काम करेगा उसका बढ़ला उसको आखरत में मिलेगा, विआ को बुरा काम किए तो उसको भी देखेगा, उसको भी इंसन देखेगा आखिदा, एक को अब प्रृफ और कहां से माल कहां से कमाया और कहां खर्चकिया हम उसके मालिक नहीं थे ये ल्लाह ने हमको दिया है अपने अम्रा को किस काम में लगाया अपने जवानी को किस काम में लगाया इनसानों को पूछा जाएगा इनसानों को दुनिया में बेजा गया है और इस सारी काइनात और सारी चीज़े सारी न्यामते सारी मखलुक अल्ला ताला ने इन्सानों के लिए बनाई है और इन्सान को अपने लिए बनाई है कि सारी दुनिया सारी मखलुक इन्सानों के लिए है और इन्सान किसके लिए है हाँ, इन्सान अल्ला तुम्हारे लिए पैदा हुई है, और तुम आखिरत के लिए हूँ, आखिरत के लिए हूँ, आखिरत के लिए हूँ, आखिरत के लिए इन्सान पैदा किया गया है, इसलिए उसके खिद्मत में, उसके कामकाज में, उसकी जरुवतों को पूरा करने में اللہ تعالیٰ ने सारी मखलुक को लगा लिया कोई मखलुक उसकी जरूरत पुरा करने में इंकार नहीं कर सकती सारी मखलुक उसके लिए मुसक्खर की गई सारी मखलुक ताबिए बड़ा से बड़ा हाथी भी उसका ताबिए जमीन को जिस तरीके से चाहे खो देगा आपने जमीन के खजानों को निकालेगा इंसानों को सारी चीजों की जरूरत है और दुनिया की चीजों को इंसानों की जरूरत नहीं क्योंकि वो इंसानों के लिए पैदा हुई है इसलिए भाई दोस्तों बजरूगों इस दुनिया की मुक्तर से जिन्दगी को समझना और उसको संभालना और आखिरत के लिए उसके आखिरत के काम में आवे ऐसे आमाल उसकी जिन्दगी में करना ये अकलमंदी है ये अकलमंदी है नादान वो शक्षा है जो अपने दुनिया को एक खातिर अपने आखिरत को उजाड़े यह अकलमन ने यह नादान है हाँ इसलिए कि दुनिया का वनफा दुनिया की तकलिफ भाई दूस्तर बुद्रू को मौत से पहले किया वक्ती है मौत पर खतम होने वाली है दुनिया की हर्चिज इंसानों पर मौत पर खतम किसी इंसान को बहुत ज्यादा रहात मिल गई दुनिया में कहां कि राहत का सिलसला मौत तक चलेगा मौत आई रहत दुनिया की खतम कोई दुनिया की कोई तकलिफ थी कहां कि मौत आए, दुनिया की तकलिफ खतम अब दुनिया की कोई राहत और दुनिया की कोई तकलिफ का कोई एसास नहीं अब आखिरत में क्या चलेगा कहां कि आखिरत में अपने आमाल की साथ चलेगा अच्छे आमाल हैं तो राहत मिलेगी अच्छे आमाल नहीं किये इंसान ने अल्ला को नाराज किया है इमान को नहीं सिखा है इमान के बगिर दुनिया से गया है तो ये तकलिफ में आएगा इसलिए भाई दोस्तों बजरूगे एक महनत है ये ये खाली-खाली कोई बाते नहीं है हमको एक जिन्दगी गुजानने का एक तरीका सिखाया है हमारे आका स्लिए ने दुनिया के इनसानों को ये बाते सिखाई है कि दुनिया में अपने जिन्दगियों को किस तरीके से गुजारना दुनिया में अपने रब को अपने खालिक को अपने पैदा करने वाले अल्लह को पहचानना और उसकी फर्माबरदारी करना उसकी नाफर्मानी से अपने आपको बचाना हमें तरीजा सिखाया है हम आज़ाद नहीं है मुसलमान आज़ाद नहीं है पाबंध है हम किसी लाइन में आज़ाद नहीं है हम कमाने में आज़ाद करो कहा कि हम नहीं कर सकती है हाँ हमें दुनिया में एक जिम्मेदारी दी है हमें दुनिया में एक जिन्दगी गुजानने का तरीका सिखाया है जो इनसान दुनिया में इन तरीके के मुताबिक अपने जिन्दगियों को गुजारेगा अल्ला तला उसको दुनिया में हाँ दुनिया में नहीं पहचाना आल्ला के वάλमिर को तोड़ा भाई दोस्तोब बज्रूरु को दुनिया की जिन्दगी में तंगिया होगी इसलिया आल्लह की नभी में ने शाहबा को एबाते समजाई आखिरत को समझाया वै आखिरत की राहत उको समझाया जन्नत को समझाया कि आखिरत की राहत कितनी बड़ी राहत है अबदी राहत है कबर में इंसान राहत में चला गया पयाम मत तक रहेगा और उसको हमेशा के लिए राहत रहेगी उसको को तकलिब ले आएगी इसलिए आखिरत की राहत को देखकर सहाबा ने सारी तकलिफों को बरदाश की आज सबसे बड़ा मस्वला ये है कि हमने दुनिया में आखिरत की राहतों को बूले है हाँ आखिरत की राहतों को आखिरत की तकलिफों को इस्तेदान नहीं है इसलिए दुनिया की राहत हमको बली लगती है और दुनिया की तकलिफों से इंसान थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी तकलिफों से अल्ला के अवामिर पूरा करने से जो तकलिफ है इंसान गवरा जाता है इसलिए कि आखिरत सामने नहीं है हमने आखिरत को सामने नहीं रखा आखिरत की राहतों को आखिरत की तकलिफों को हमने सामने नहीं रखा जिसके बुनियात पर इंसान दुनिया में थोड़ी थोड़ी दुनिया की तकलिफों पर गवराएगा हाँ दुनिया की तकलिफों पर इंसान डरेगा और दुनिया की राहतों के चक्कर में अल्लह की नाफरमानी करें अल्लह को पहचानना भाई दोस्तों बद्रू को हमें इमान सिखाया हमारा इमान है आमन तो बिल्लह हम सबसे पहले अल्लह पर उस अल्लह पर इमान लाए जो हमारा रद है, खालिक है, मालिक है, हर चीज़ पर कादिर है उसका यकिन अपने दिल में बिठाना हमको बुनियादी कलमा दिया ला इला इल्ला इल्ला ये बुनियादी है कि वह किसी से कुछ नई होता करने दनने वाली जाद सिर्फ एक अल्ला की है जैसे जुबान से बोले है ने, उसको दिल में बिठाना उस यकिन को दिल में बिठाने का नाम इमान है और आदमी का यकिन, जिस बात का यकिन दिल में होगा, इनसान वो आमल करेगा इनसान वो आमल करेगा अल्ला की जाद का यकिन दिल में है तो अगर अगर यह चीज़ नहीं है भाई दोस्तों बदरूगों तो इंसान को दुनिया की सिंदगी में अल्ला के अवामिर भारी बनेंगे बोज बनेंगे इसलिए इमान को सिखाया गया इमान सिखने से आता है आज हमारे अल्ला माफ फर्मावे हमने उसका तसवर हमारे जहने जहने से निकल गया जोब इमान को सिखना सहाबा कहते थे ताल्लमनल इमान सुम्मत आल्लमनल कुर्ण हमने इमान को सीखा फिर कुरान को सीखा आज वो तसवर हमारे जहन से निकला हमने सब को पहचाना अपने खालिक मालिक अल्ला को नहीं पहचाना, सब की बड़ाय बोले, लेकिन अपने रब की बड़ाय नहीं बोले, एक आदमी ने शादी के मौके पर पांच हजार आदमियों को खिला लिया, ये को अच्छी बात नहीं है, लोग उसकी तारीफ करें, देखो उसने ये खिला, ये खिला, ये खिला, ये खिला, वो अल्ला साड़ी साथ सो करोर इंसानों को जो है, रोजाना तिन वक्त खिलाता है, कभी जबान से एक मरतबा भी किसी के जबान पर नहीं आता, उसने पांच हजार आदमियों को खिला है, उसने दो हजार को खिला है, उसके तखिरे होते है जुबानों पर लेकिन उस ल्लागा तथिरा नहीं होगा जो रोज़ाना साड़ी साथ सो करोर मख्लुक को खिलाता है सारे इनसानों को खिलाता है कभी नहीं कियाते कि Allah ने खिलाये मुझागरे है भाई जोस्तों बज़ुद्रूबगा अल्ला की बड़ाय के मुजागरे, अल्ला की कुद्रत, अल्ला की ताकत को पहचानना, अल्ला बड़ी ताकत वाले है, सारे खजाने अल्ला के पास है, अल्ला जो चाहेगा वो होगा, एक पत्ता भी अल्ला की अजाज़त के बगिर अपने जगा पर हरकत नहीं कर सकता, हाँ अपने रभ को पहचानना हाँ कि अपने हमें क्या काम दिया है और हमें मकसद के लिए बेजा है अफा खासिर्तृम अन्नमा खलकनाकूम अबसाँ वाणनकूम इलेना ला तुर्जाउन ला समझाते है है मेरे बंदों क्या तुमने गुमान कर रखा है ऐसे जिन्दगी गुजारते हो, नहीं भाई दोस्तों बद्रूगों, मौत हक है, और हर एक के साथ है, एक वक्ती जिन्दगी है, और मौत जैसे ये आए, इंसान के जो है कयमत आ गई, अब मौत से जो है, उसका सारा शुरू मामला, इसलिए मौत से पहले अपने आपको संभा ये अकल मंदी है, ये अकल मंदी है, कि इंसान मौत से पहले अपने आपको संभाल ले, अलकये सुमंदान नफस हुआ मिलाल इमाबादल मौत, ये अकल मंद है, जो मौत से पहले अपने आपको संभाले, हाँ अपने इमान को बनावे, इमान को सीखे, इमान को सीखा, इमान क के जरिये अल्ला ताला ने आमाल ये नमाज ये रोजे ये अल्ला ताला ने अपने खजाने से लेने के लिए दिए साहाबा को सिखाया हाँ साहाबा को मुस्टगिल सिखाया दो साल कि वैं अल्ला से लेने का तरीका सिखाया नमाज के रास्टे से नमाज को सिखाया नमाज जो है खाली हम जो पढ़ लिया है नमाज पर मुत्मैन हो गए फरमाया कि नमाज काफी नहीं बलकि नमाज वो पढ़ने यह आप अलिक्सिलाम ने फरमाया कि नमाज यह सी पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते हुए देखा नमाज को सीखना है आतो आनि मेहनत नहोने की बुनियाद पर इंसान अपनी नमाज पर मुतमेन हो गया हलाकि इंसान पूरी जिन्दगी नमाज को सीखता रहेगा नमाज का कमल पूरा नहीं होगा उसको सीखना है रोजा ना सीखना है उसके जाहिर को सीखना हाँ कि वह उसका रूकू है उसका सद्दा है हमने कभी अपने अला के रास्ते में गए नमाज को सुन लिया है कभी ऐसा दिल मे आता है कि बहुत गर पर रहकर भी मेरे अपनी नमाज को सही कर लो मेरा रुपू सही हो जावे मेरे अंदर किराय अश्कार जो पढ़े जाते हैं वो सही हो जावे हाँ उसको सीखना है हाँ कि उसके जाहिर को सीखना उसके बातिन को सीखना उसमें अल्ला का ध्यान जमे नमाज जो पढ़ रहा हूँ अल्ला मुझे देख रहा है यह ध्यान और तस्वूर अल्ला का ध्यान इस नमाज में जितना अल्ला का ध्यान आएगा और फाइदा उठाने के लिए उतारी है। इनसान उसको शीखे और इबादत में सबसे अहम इमान के बात जो है नमाज है। नमाज उको देखा जाएगा। वे नमाज सएद हो। हाँ नमाय अमल में नमाज निकल गई। प्रमाय कि सारा हिशाब सभी, कहा कि उसका हिशाब आसान हो जाएगा, जिसके नमाज सही निकल गए, उसके सारे आमल सही निकले, और जिसके नमाज में कोता ही हो गई थो, हाँ इमान के बाद बुनियादी आमल है, नमाज, उसको सीखने का तसवूर हमारे जहनों से निकला, उसके जाहिर को सीखे, उसके बातिन को सीखे, नमाज में ध्यान जमाने की मश्क को करना पड़ेगा, ऐसे नहीं आती, कि चलो बें नमाज में ध्याना आगया, ऐसा नहीं है भाई, उसके लिए सीखना पड़ेगा, दो-दो रकात नमाज पड़कर इंसान को मश्क करनी पड़ेगी, इस नमाज के जरीए अपने मस्लुक को हल कराने को मश्क करना, उसको सीखना, हमारे गर में कोई काम होए तो हम सबसे पहले जो है हम सबसे पहले दो रकात नमास पढ़ेंगे फिर अस्वाब और तड़्पीर को इक्तियार करेंगे दो रकात सलातुल्हाजाद कि अल्लाओ एक घर में बिमारी आई है तो ये अल्लाओ शिफा अता फरमा और दो रकात नमाझ पड़ेंगे और पिर अल्ला से कह EPA कर पिर एक तद्जिर को इकतार करेंगे अल्लह ताला जंग… सिकना एकfel मैं दया लजह-दोर नमाझ helps कि हुए और इस नमाझ पर यकिन आते हैं। कि हम जो पढ़ लए हैं उसके पर आदमी मुत्महीन हो गया है, कि मैं चलो बराबर है मेरी नमाज कंप्लेट है, नहीं नमाज को मौत तक सिखना, उसके जाहिर को सिखना, उल्मा के पास बैठकर अपनी नमाज को सुना, सुनाना, अपनी मस्तुरात को, हाम जमातों में भी जा गरों से निकले, भाई दोस्तों बजरूगों, आखिरत के मुझागरे जब गरों में आएंगे न, इस सारी बाते अपने गरों में पैदा करना है, ऐसा नहीं माहूल है, एक माहूल है, बाहिर जितना भी बेदिनी का माहूल बनता जाएगा, हम अपने गर में जो है, दिन की फिज़ा बनावे, नुरानी माहूल बनावे, यह हमारे छोटे छोटे बच्चे जो होते हैं, यह हमारे आमाल को, हमारे अपफालू को देखते हैं, देखते हैं, हाँ गर में गए, फौरण जो है, आदमी कोई कफलत में, किसी मोबाईल को लेकर बैठा, फौरण उसका असर कि उनको पता नहीं चलता हैं, हाँ, यह बढ़ू की हर बात को लेती हैं, इसलिए गरों में जो हैं, इन रिवाजु को डालना, नमाजु को सिखना और सिखाना, सिखने का, और अल्ला नमाज के जरी अपने मसलु को हल कराने के, जब नमाज सही होगी हैं, नहीं सारी जिंद अदा जाएगा, उसको अदा किया जाएगा, नमाज को, जब नमाज सही अदा होगी, हाँ, इसलिए बाइदोस्ता बदरुगों, एक सिखने का रिवाज पैदा करना, पूरा दिन सिखना है, पूरा दिन सिखना, हाँ, हमारे पर इतना तो जरूरी है, कि जिसे आदमे हलाल क को जाने, हराम को जाने, जब तक आदमी अपने दीन को नहीं सेखेगा, तब तक अपने दीन पर सही अमल नहीं कर सकेगा, उल्मा से बैठे, हाँ, मौत अबर उल्मा के पास बैठ कर जो, अपने दीन को सीखे, हल लाइन का इल्म सीखे, रमजान आ रहा है, रोजे का इल्म स सीखना भी फर्दा है नमाज फर्दा है तो नमाज को सीखना भी फर्दा है नमाज को पूरा सीखे जकात फर्दा है जकात को सीखना फर्दा है हम अपने अतिबार से मैं जो समझा हूँ वो दिन है भाई दोस्तों बद्रुगों यह हमारी तर्तिब नहीं है इसलिए भाई दोस्तों बिद्रू को जिन्दगियों में एक एक निजाम बनाकर अपने जिन्दगियों के एक तर्थिब बनाकर अपने जिन्दगियों को गुजारना वन्ना इस जिंदगी यहीं कुरी होती जाले पुरी हो जाएगी और इंसान मौत पर जो है अचानक से इंसान को एसास होगा फकड़ा जाएगा उस वक्त पता चलेगा कि ओफो मैंने अपने जिंदगी कैसे गुजाल ले लेकिन ऐसे वक्त में एसास होगा कि जिस वक्त में करने का टाइम नहीं होगा मौका हाथ से छुट गया होगा इसलिए भाई जोस्तों बदरुगो अपने दीन को सीखे पूरा दीन सीखना पूरा दीन हमारी जिंदगी में होना जरूरी है अबादत की लाइन का दीन मामलात की दाएन माशरत का अखलाकियाद का पूरा दीन सीखना हमें अल्ला के नभी स्लाव सलम ने पूरा दीन सीखाया और पूरे दीन पर चलने पर अल्ला की मदद और नुसरत होगी अगर अदूरे दीन पर अजरु सवाब मिल जाएगा लेकिन हम जो चाह रहे हैं सहाबा ने अपने दीन से दुनिया में नफ़ा उठाया कैसे उठाया अपना बच्चे बच्चे का इंतिकाल हो गया अए वा औरतने दो रकात नमाज पड़ी उसकी माने दो रकात नमाज के जरिया अपने मुरदा बच्चे को जिन्दा करा लिया कि सफर कर रहे हैं सवारी जो शमाने में गदे थे गदा मर गया है कोई बात नहीं साथे को का तुम आदिये जाओं दो रकात नमास बढ़ी और अपने मुर्दा गदे को जिन्दा करा लिया यह कैसे हुआ कहां कि उसको सीखा गया था उन्होंने अपने दीन से नफ़ा उठाए आजार इतना बड़ा दीन मिलने के बावजोद भाई दोस्तों बुद्रों को इनसान अपने आपको दुनिया का मोहताज बना कर वही समझता है कि दुनिया में तो वही ठकना मनना पिटना है और असल तो यह दिन तो आखिरत में काम बनाएगा और जितना जिन्दग्यों में दिन आएगा अल्ला तला जिन्दग्यों को खुशगवार बनाएगा जिन्दग्यों में सुकुन आएगा जिन्दग्यों में बरकत आएगी और जितना जिन्दग्यों से दिन निकलेगा भाई दोस्तों बुद्रों को शकले कितनी भी राहत की बनती जाएगी लेकिन जिन्दगिया में सुकुन नहीं होगा जिन्दगिया में बरकत नहीं होगी जिन्दगिया जो बनेगी भाई दोस्तों बुद्रु को अल्ला के अवामिर से बनेगी अल्ला के नभी तरीकु से अपने जिन्दगिया बनेगी और उसके बगि km भूप और यह था हैंधिकरी पैंदल्हमाई शत अन्जन का कि सबसे पहले उसकी जिनरों किया तांग हो गी रहें सहान फूरी जिनरों में तंग आएगी इसलिए एक मेहनत है मेहनत के जरीए जो है आदमे अल्लह के रास्टे में निकले जब आदमे अल्लह के रास्टे में निकलता है तो एहसास प्यदा होता है जब तक आदमे अल्लह के रास्टे में निकले गाने तब तक जो है इस बात का एहसास नहीं होगा एक जोवान होता है पूरी जिन्दगी जो है माबब की नाफरमानी में गुजारी कभी बीबी पर जल्मकरते हुए गुजारी और जैसे ये ल्ला के राष्टे में गया अब ये रो रहा है क्या हुआ? कहा कि रो रहा है? कहा कि क्यूं रोते हूँ? कहा कि मैंने तालिम में बैठा और तालिम में बैठकर मैंने माबाब के हुकुक को जाना मैंने कितनी माबाब की नाफरमानी की है मुझे एसास हो रहा है अब एसास उसके दिल में पैदा हुआ कभी कहता है कि मैंने बीबी पर बड़ा जल्म किया है अब एक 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 एसास पैदा हुआ और दुनिया में अपने आपको इंसान ने जो अपने जिन्दगी को जो अल्ला के दिन पर संभाल लिया भाई जो बार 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 एक बात कही जाती है कि अल्ला के रासे में निकले और निकलने का एक मिज़ाज बनावे एक माहूल बनावे यह इस्तिमाद इसी के लिए है हां कि इस्तिमाद में आदमे जो है एक आदमे का अमुमी जहन बन कर अल्ला की तरफ से हिदायत का इंतिजाम होता है अलजा की तरफ से हदायत का इंतिसाम होता है आदमें दिल में सची तरफ को पैदा करे मागे और प्रिन को अपनी जिंदगियों में लाने के लिए उसके लिए फिकर करे, मेहनत करे हाँ, और उसके लिए आसान हाँ, अपने इमान को बनाने की नियत से जो है, अपने इमान को सीखे अल्ला के रास्ते में निकल कर इमान को सीखे, जितना अंदर का इमान बनता जाएगा, दिन उसका इतना ही जिन्दगे में आता जाएगा और जितना अंदर से इमान के अतिबार से इमान कमजोर होता जाएगा भाई दोस्तों बेरोगों आदमी अपने इमान पर इतना ही अपने जिन पर मुत्मेहिन हो जाएगा चलो बैं मैं तो बहुत कर रहा हूँ बहुत हो गया हाँ इतना तो कर र इमान बना हुआ है उसको आखिरत का इस्थेजार है उसको मौत के बाद की जिंदगी का इस्थेजार है उसको जन्नत का इस्थेजार है हाँ इमान बनेगा तो भाई दोस्तों बदरू को इस सारी बाते आसान होगी और अगर इमान नहीं बना तो भाई दोस्तों बदरू को द बार बार हमें कराई जाती है शैतान जोतान बड़ा चालाक होता है, होश्यर होता है यहां से उच्खेगा वो समझता है कि दिन की बातों दिन की मजलिशों में बैठेंगे दिन की बाते सुनेंगे और फिर उनका दिल असल लेगा और अल्ला के रास्ते में निकलने वाले बनेंगे यह कुर्बानी देने वाले बनेंगे यह अपने जिंदग्यों को बदलने वाले बनेंगे यहां से उठाएगा, जमने नहीं देगा चोटे-चोटे बहानों पर मामूली-मामूली बहानों पर जो है हमें जो है जमने नहीं देगा और इस्तिमा कि जो हमारा जो वक्त मिला है एक कीमती वक्त जो हमारा हाथ से छोड़वा लेगा कीमती वक्त हमारे हाथ से शैतन छोड़वाएगा यह मेहनत करेगा वो हमारे साथ आ चुका है घर से टिकट के हम तो किसी सवारी में आये है वो सवारी में नहीं आया, वो हमारे साथ आ चुका है, अब उसकी यही फिकर रहेगी, कि आने वाला जो मजमा है, इस मजमे के वक्तों को जाय कराना, जमने नहीं देगा, आमाल में जमने नहीं देगा, बयानों में जमने नहीं देगा, तश्किल के वक्त जो है, जैसे बयान स का करना कि मेरे तीन दिन की जितनी भी नमाज रहिए सारी नमाज के साथ होँए चलो घर पर जमात आगे पीछो हो जाते थी लेकिन एं तीन दिन मैं आल्लह के रास lag के बुनियत पर आया हूं सर्ड़ी तीन दिन की जितनी भी नमाज देliर इंशाल्लह मैं तख्विर उला के साथ अदा करूँगा एह मस्का करना हाँ पुरान की तिलावत में मस्का करना कुरान को सीखना अभी अच्छा मौका है अभी हमारे पास वक्ता है बयानों के अलावा का जो वक्ता है उसमें हम सीखे, सिखा वे एक अच्छा मौका मिला है हमारे बहुत सारे साथी ऐसे है कि जिनके मुलाकाते करना चाहते थे घर पे नहीं कर सकते थे सब बस्तियों में जाकर मुलाकाते नहीं कर सकते थे लेकिन आज वो साथी जो है आज अलहम्दुलिल्ला फारी वोकर आ चुके है उसको गनिमत समझे हाँ उनके पास बैठे उनका इकराम करे उनको दिन के बाद के मुझागरे करे यह हमारे तीन दिन का जो वक्त है उसमें मुझागरे करे हाँ कि भे हमारा वक्त तक ऐसे सही गुजरे और आखिरत के मुझागरे मनने के बाद की जिंदगियों के मुजागरे और उसके लिए असाइम करे कि हम नईयते बनावे कि वे हमारे जिंदगियों में कैसे अल्ला का दिन हमारी जिंदगियों में दीन आवे दीन की मेहनत आवे उसके लिए आपस में मुजागरा हमारे तीन दीन के दर्मियान जो है हम दुनिया के मुजागरे न करें तीन दीन जो हमारा जो मौका मिला है बयान के अलावा का हम जो आपस के मुजागरों में ये जो बयान में बात हुए उसके मुजागरे करें जब आदमी थोड़ा सा अंदर से सही रुक को इक्तियार करेगा हमारा अल्ला बड़ा करीम है हमारा अल्ला बड़ा रहीम है हाँ मेहनत करने वाले को कभी जाए नहीं करते कभी अल्ला ताला मेहनत करने वाले को जाए नहीं करते अल्ला ताला हमें नावाजेंगे थोड़ी सी दिल में तलब प्धेदा करेंगे यहिदि इलैयमै, यूनिव थोड़ी सी दिल में तलब होगी अल्ला की तरफ मत elles étलब होगे हदेश में आता है जिसका खलासा है कि बंदा अल्ला की तरफ एक कदम चलता है तो अल्ला जो कदम चलते है और बंदा दो कदम चलता है तो अल्ला तला चल कर आते है और जब बंदा चल कर जाता है तो अल्ला दोल कर आते है बंदे को पकड़ लेते हैं अल्ला अपने बंदे के खूश है हाँ अल्ला बंदे के इंतिजार में है मेरा बंदा मेरे पास आ जाए इसके लिए भाई दोस्तों बद्रू को आखिरत के मुजागरे यह हमारे तीन दिन का जो वक्त है हमारा जो इस्तिमा का जो वक्त है इस वक्त को सही गुजारना इदर उदर में हाँ भाई दोस्तों बद्रू को वक्त न गुजारे दो दिन में हमारा इस्तिमा पुरा हो जाएगा यह हमें मौका बार बार नहीं मिलेगा नमालूं कितने वक्त तक के बाद एक अच्छा मौका दिया है हम उसकी कदर करे आने वाले मजमूख की कदर करे अपने बाईयों के साथ इकराम के साथ पेशावे तस्बीहात का हित्माम करे तैय करे के बेड़ सुन्थों का हित्माम और उसकी मख्क करे वह एक एक सुन्थों कर अच्छा क्या देंगे हाँ और उस Hudson के अच्छा ने क्या फाइदे रखे है उसके आपस में मुजागरे और उसकी मख्क करना यह हमारे तीन दिन का जो जमाना है, इस्तिमाम एठ्यानने का जो जमाना है, उसमें मुस्टकिल दूआउं का इस्तिमाम और उसकी मश्क करे। अगर हमारे तीन दिनी संदाज से गुजर गए, अपने साचों का इक्राम करे, बहुत सारे कमजोर होते हैं, बड़े लोग होते हैं, उनका खिजमत करे, उनका इक्राम करे, कोई माजूरीन है, उनकी ज़रूरत का ख्याल करे, एक मौका है, इसके लिए बाई दोस्तों है कि अल्ला तलहा हमारे जिन्दगे में हिदायत को उतारेगा, और अई मौक को तリगा, अपने दिन के लिए हमिए कबोल करेगा, और जब आस्मान से ल्ल्ला कोस्तों क्बोल परेगा, तो दुनिया ल्ल्ला सारे मसले, आस करेगा, 21 ओरऑ, कि जब तक के अपने आपको हब कबिल करा है झाल झाल